अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel resin art studio by Hooriya. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। जो लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको तो पता होगा ये वीडियो मैं काफ़ी अरसे बाद अपलोड कर रही हूँ। इस इस वीडियो में हम बना रहे हैं resin engagement tray. कस्टमर की डिमांड थी वाइट एंड गोल्ड में, तो हम चलें इसको वाइट एंड गोल्ड में ही तैयार करेंगे। ट्रे तो हम बहुत बना चुके हैं टेन इंचेस के। जैसा कि आपको पता है कि टेन इंचेस के ट्रे में 360 टू 390 ग्राम्स की रेज़न जाती है। तो चलें हम सबसे पहले अपने मोल्ड को साफ़ कर लेते हैं और precautionary measures like gloves, mask and glasses पहन लेते हैं। तो हम अपने रेज़न के पार्ट ए और पार्ट बी को अच्छे से मिक्स करेंगे। सबसे पहले हमने क्वांटिटी मेज़र करनी है। हम टू लेयर्स में काम करते हैं तो हम फर्स्ट लेयर लेंगे अपनी 360 के अकॉर्डिंग हम हाफ लेंगे 180। 180 में हम पार्ट ए का लेंगे 120 ग्राम्स और पार्ट बी का लेंगे 60 ग्राम्स। रेज़न को अच्छे से मिक्स करेंगे। रेज़न गर्मियों में बहुत अच्छे से मिक्स होता है। समर समर में रेज़न वर्क बहुत अच्छे से प्रोडक्ट बनकर आता है, लाइक बहुत शाइनी ग्लॉसी सा बनेगा। अब हमने रेज़न को अपने अच्छे से मिक्स किया है और हम इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक पार्ट हम बहुत थोड़ा सा लेंगे जिसमें हमने अपने गोल्ड लीविंग्स डाल लिए हैं और एक में हमने वाइट पिगमेंट डालना है। तो गोल्ड फ्लेक्स वाला हम पार्ट थोड़ा सा लेंगे और वाइट पिगमेंट वाला ज़्यादा। अच्छा, वाइट पिगमेंट जब हम डालेंगे ना, ये मेकअप पाउडर है, ये वाइट पर्ल सा है। अच्छा, मेकअप पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डलता है, वरना वो ना बहुत ट्रांसपेरेंट सा अफेक्ट देता है मेकअप पाउडर। गोल्ड लीफ डाल लेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, हमने पहले रेज़न जब हम पार्ट ए और पार्ट बी डालते हैं ना तो हम रेज़न को अच्छे से मिक्स करते हैं। फिर हम जब अपने मेकअप पाउडर या कोई भी पिगमेंट, कोई अल्कोहल इंक्स डालते हैं तो हम उसके बाद दोबारा रेज़न को अपने मिक्स करेंगे। जितना अच्छी मिक्सिंग होगी उतना अच्छा हमारा रिज़ल्ट आएगा फाइनल प्रोडक्ट का। अच्छा, तो मेकअप पाउडर ज़रा आराम से मिक्स होते हैं क्योंकि इसमें इसको अच्छे से मिक्स करना होता है, इसमें कोई लम्प ना रहे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अच्छा, रेज़न वर्क जो होता है ना समर में आपको पता ही है, ना पंखे में होता है ना एसी में हम इसको कर सकते हैं। बिल्कुल एक नॉर्मल टेम्परेचर पे हमारे रूम को होना चाहिए जिसमें हम रेज़न वर्क करें। और फिर हमने इसको अपने रेज़न प्रोडक्ट को फर्स्ट लेयर के बाद हमने इसे ट्वेल्व आवर के लिए एटलीस्ट छोड़ देना है। ट्वेल्व टू एटीन आवर्स के लिए हम छोड़ देते हैं, फिर नेक्स्ट लेयर करते हैं। तो हमने फ़र्स्ट लेयर अपनी पोर कर लेनी है।
और रेज़न ना अपनी जगह ख़ुद बना लेता है। हम इसको साइड्स पे पोर करेंगे और ये देखिएगा आप, रेज़न अपनी स्पेस ख़ुद बनाएगा। फर्स्ट लेयर पोर करने के बाद हम इसको अच्छे से हीट गन करेंगे और हम ज़्यादा हीट गन मैंने इस दफ़ा की तो मैंने इसको एक ब्रेन इफ़ेक्ट दिया है। आप देखिएगा रिज़ल्ट में, जब हम हीट गन को ज़्यादा करते हैं तो ये ब्रेन इफ़ेक्ट देगा, ब्रेन सेल्स बन जाएंगे। और उसके बाद फिर हम अपने विनाइल्स को ये देखें कितना खूबसूरत ब्रेन ब्रेन इफ़ेक्ट आया। अब हम अपने विनाइल स्टिकर्स को पेस्ट करेंगे। नेक्स्ट डे नेक्स्ट लेयर, अच्छे से हमने अल्कोहल स्वैब्स के साथ अपने प्रोडक्ट की फ़र्स्ट लेयर को साफ़ किया। अच्छा, ये स्टिकर आपको नज़र आ रहा है ना, ये पूरा एक आया था। अब क्लाइंट की डिमांड थी कि उन्होंने रिंग होल्डर भी इसके अंदर ना एडजस्ट करने थे, तो मैं अब इसको कट करके सेंटर में जगह खाली छोड़ूंगी ताकि वहाँ पर वो अपने रिंग होल्डर्स को रख सकें। विनाइल स्टिकर पेस्ट करने का तरीका मैं आपको बता चुकी हूँ, मैं यहाँ पे लिंक भी शेयर कर दूँगी, आई बटन में आप जाकर देख सकते हैं। ऐसे हैंडल्स भी मैंने पेस्ट लगाने हैं इन पे, सारी सेटिंग्स करके। तो अब मैं जल्दी जल्दी से ना विनाइल स्टिकर्स को अप्लाई करती हूँ। अच्छा, गर्मियों में रेज़न करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्योंकि जैसे कि आजकल मौसम है, मानसून चल रहा है, तो बहुत गर्मी है, बहुत पसीना आता है, पर हम पंखा नहीं चला सकते। लाइक ये स्टिकर पेस्ट करने वाले काम पे हम कर सकते हैं, पर जब हम अपना रेज़न पोर करते हैं और उसको ड्राई होने के लिए रखते हैं अपने प्रोडक्ट को, तो बिल्कुल भी हम फ़ैन एसी में नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि मॉइस्चर नहीं चाहिए। रेज़न और रेज़न और पानी का कोई कॉम्बिनेशन है ही नहीं, मॉइस्चर का कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। ये बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ फ्रेंडली नहीं है, मॉइस्चर और रेज़न। चलें जी, ये स्टिकर्स को पेस्ट करते हैं। स्टिकर्स को बहुत एहतियात से पेस्ट करना है। हाँ जी, जैसे कि ये देख सकते हैं हम, कभी कभी अच्छे से वो पेस्ट नहीं होता विनाइल, क्योंकि इसको हमने ट्रांसफ़र करना होता है अपने प्रोडक्ट के ऊपर। जैसे मोबाइल प्रोटेक्टर होते हैं ना, इसमें भी दो शीट्स होती हैं, हमें इसको ट्रांसफ़र करना है।
सेंटर पार्ट में खाली छोड़ूंगी। और हमारे क्लाइंट की डिमांड थी कि रोज़ पेटल्स भी यहाँ पे ना गोल्ड फ्लेक्स के साथ रोज़ पेटल्स भी यहाँ पर उनको चाहिए थी। तो फिर मैंने गार्डन से फ्लावर लेकर तो मैंने उसको ख़ुद ही एक कॉपी में रख कर ना ड्राई किया है। फ्लावर ड्राई करने के बहुत सारे तरीके हैं, पर आजकल समर है तो और मुझे जस्ट पेटल्स चाहिए थे तो वो बहुत जल्दी ड्राई हो गया, वरना हम सिलिका जेल में भी इनको ड्राई करते हैं फ्लावर्स को। और कुछ लोग माइक्रोवेव में कर लेते हैं, कुछ आयरन में भी हो जा, आयरन करके भी हो जाते हैं ड्राई। तो लीजिए हमारे स्टिकर पेस्ट हो गए हैं। तो अब हम जल्दी से यहाँ पे गोल्ड वो पेटल्स और अपने हैंडल्स लगा के तो इसकी, इसका टॉप कोट दे देंगे। ये देखिए मैंने कॉपी में रखे हुए थे। अब अपने हैंडल्स को एडजस्ट करेंगे और टॉप कोट दे देंगे। टॉप कोट हमारा रेज़न का वो है जो हम फाइनल लेयर देते हैं ना क्लियर रेज़न को, क्लियर रेज़न के कोट को हम टॉप कोट कहते हैं। तो बारी है अब इसके टॉप कोट की। अच्छा, जब हम टॉप कोट से पहले ये हैंडल्स फिक्स करते हैं ना तो हमें कोई स्क्रू की ज़रूरत नहीं रहती, ये रेज़न में ख़ुद ही अच्छे से फिक्स हो जाएगा। जब ये हमारा टॉप कोट ड्राई होगा ना तो ये हैंडल्स खुद ही फिक्स हो जाते हैं। अब हमारी सेकेंड लेयर भी 180 ग्राम्स की रहेगी। 180 से थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि हमने, मैंने शुरू में ही आपको बताया था 360 टू 390 ग्राम्स की रेज़न हमारी जाती है, उतनी जितने में अच्छे से हमारा मोल्ड फिलअप हो जाए। अच्छे से मिक्स करेंगे अपने कोट को। ये मिक्स हो गया और अब बारी आती है पोरिंग की, लास्ट लेयर की। इसमें हमने ये सारा क्लियर रेज़न 180 ग्राम्स या उससे ज़्यादा भी थोड़ा हो सकता है, उसको हमने पोर कर देना। अच्छा, पोर करते वक्त ना जब हमारा टॉप कोट है तो हमने बहुत एहतियात करनी है और इसको हमने फिर एंड पर अपने मोल्ड को ना कवर भी कर देना ताकि कोई डस्ट पार्टिकल, कोई कीड़ा, कोई मच्छर मक्खी कोई इसमें ना चले जाएं। अगर वो चले गए तो फिर वो उसी के अंदर फिक्स हो जाएगी चीज़, इसलिए हम इसको कवर करते हैं और अपने हैंडल्स को बहुत एहतियात रखनी है। जब हम लास्ट लेयर पोर करेंगे तो अपने हैंडल्स के ऊपर बहुत ध्यान से कि रेज़न ना गिर जाए। हीट गन करेंगे और फिर हम इसको 12 टू 18 आवर्स के लिए छोड़ देंगे और फिर हम इसको जब ये ड्राई होगा तो इसको मोल्ड से आउट कर लेंगे।
ये देखें, ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसको मोल्ड से निकाल रहे हैं। आप ये ब्रेन इफ़ेक्ट देखें कितना प्यारा लग रहा है। मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है। अगर आपको भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पेज पर मुझे कमेंट करके अब अगर आपको भी चाहिए तो ये आप ऑर्डर कर सकते हैं टेन इंचेस का ट्रे। ये है इसकी फ़ाइनल लुक। अच्छा, सैंडिंग करेंगे और एज पेंट करेंगे और ये फाइनल हमारी ट्रे रेडी है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक और सब्सक्राइब करके शेयर भी कर दीजिएगा मेरे चैनल को, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस और, और जल्दी वीडियोस लेकर आती रहूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।